हेलो एवरीवन, आज का हमारा सवाल है the percentage of pyridine that form pyridinium ion in a 0.1 molar aqueous pyridine solution. Kb value दिया है pyridine का, तो pyridine C five H five N होता है, ये आपका pyridiniumion बना रहा है। किस तरह से बना रहा है? तो सिंपली वाटर में डिजोल्व कर दिया गया, तो वाटर में डिजोल्व कर देगा तो ये बेस होता है, बेस अपना लोन पेयर वाटर का H प्लस को दे देता है, तो ये आपका एन एच प्लस बना देता है, और प्लस वाटर का H प्लस को ये एक्सेप्ट कर लिया और बच क्या जाएगा, ओ एच माइनस आयन बन जाएगा। आ, आपको बताना है पायरिडीनियम का कितना परसेंटेज है वो pyridiniumion फॉर्म करेगा, percentage of pyridine that forms pyridinium ion, ये बताना है। तो यहाँ पे आपका pyridine सॉल्यूशन का कॉन्सेंट्रेशन दिया है पॉइंट वन। तो एक काम करते हैं, इसको हम अल्फा के टर्म में लिखते हैं, सी जीरो जीरो हो जाता है, ये सी वन माइनस अल्फा हो जाएगा एक्सप्रेशन, ये सी अल्फा और ये सी अल्फा हो जाएगा। यहाँ पे जो कांस्टेंट आएगा इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, उसको हम के बी लिख देते हैं क्योंकि ये बेस है, और के बी का वैल्यू क्या लिखेंगे, C alpha into C alpha by C one minus alpha. K B का वैल्यू गिवन है one point seven into ten to the power minus nine, यहाँ से एक सी कट जाएगा, ये सी अल्फा स्क्वायर बच गया, यहाँ से वन माइनस अल्फा। तो ये के का वैल्यू बहुत ही स्मॉल है, तो हम यहाँ पे अल्फा इग्नोर कर सकते हैं बिल्कुल। तो इस तरह से अल्फा सी अल्फा का स्क्वायर का वैल्यू आ रहा है one point seven into ten to the power minus nine. तो अल्फा स्क्वायर इक्वल टू आ जाता है one point seven into ten to the power minus nine और बाय सी, सी का कॉन्सेंट्रेशन का वैल्यू दिया है जीरो पॉइंट वन मोलर, ये जीरो पॉइंट वन ये पॉइंट पॉइंट हटेगा तो ये वन सेवनटीन बन गया। तो अल्फा इक्वल टू हो जाएगा root seventeen into ten to the power minus nine. तो यहाँ पे यदि हम इसको बाहर निकाल ले, काम करता हूँ मैं इधर कैलकुलेशन कर देता हूँ। अल्फा के वैल्यू की यदि हम बात करें तो अल्फा इक्वल टू आ रहा है root seventeen into ten to the power minus nine. तो देखना हमको बस चेक करना है कि यार हमको आंसर तक पहुंचना है, तो इसके लिए हमें एग्जैक्ट कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है, हमें अप्रॉक्सीमेट कैलकुलेशन भी करेंगे तो चल जाएगा। तो हम इसे ten to the power minus nine को मैं ऐसा लिखता हूँ, one seven zero into ten to the power minus nine था, इसको यदि हम वन सेवेंटी लिखना चाहें तो ये माइनस टेन हो जाएगा, ठीक है। और इस तरह से alpha equal to ten to the power minus ten को मैं बाहर निकाल लूँगा माइनस फाइव, और ये रूट के अंदर आ जाएगा वन सेवेंटी। इसके यदि हम स्क्वायर रूट की बात करें तो थर्टीन का स्क्वायर रूट वन सिक्सटी नाइन होता है, तो ये बहुत अप्रॉक्स आपका आ जाता है थर्टीन के। तो अल्फा का वैल्यू जो आ रहा है वो thirteen into ten to minus five आ रहा है। ये अल्फा आ रहा है मीन्स डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, ये फ्रैक्शन है। परसेंटेज यदि हम आयनाइजेशन या डिसोसिएशन की बात करें, ठीक है, तो परसेंटेज आपका जो आ जाएगा, परसेंटेज डिसोसिएशन या आयनाइजेशन, ये हो जाएगा ten to the power minus five into thirteen into hundred. ये वन के रेस्पेक्ट में निकाला जाता है, फ्रैक्शन है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते तो ये thirteen into ten to the power minus three बच जाएगा, और thirteen into ten to the power minus three तो ये zero point zero one three percent आपका आ जाएगा। तो जो आंसर हो जाएगा, जो इसके क्लोज क्लोज तो नहीं, एग्जैक्ट ही हमारा आ रहा है ऑप्शन के बिल्कुल सेम आ गया है। तो इस तरह से यहाँ पे देखो सही आंसर जो है वो ऑप्शन बी में दिख रहा होगा आपको। तो कैलकुलेशन के लिए थोड़ा सा आपको स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा। Hope you understand this question. Thank you for watching video.